किसी jungle में एक गरीब टुनटुनी चिड़िया रहा करती थी। एक दिन वो jungle में भोजन की तलाश कर रही थी।
अरे बाप रे बाप, आज कितनी गर्मी है, मुझे तो प्यास लग रही है। पहले मैं नदी से पानी पी लूं, फिर भोजन ढूंढने जाऊंगी।
टुनटुनी चिड़िया नदी पर पानी पीने के लिए जाती है, तभी उसकी नजर नदी पे गिरे हुए सोने के हार पर जाती है।
अरे ये हार तो सोने का लग रहा है, इतना कीमती हार इस नदी पर कहाँ से आया? ऐसा लगता है कि किसी पक्षी के पानी पीते समय ये यहाँ पर गिर गया होगा। मैं पक्षियों के घर जाकर पता करूंगी ये किसका सोने का हार है, फिर मैं उसे दे दूंगी।
टुनटुनी चिड़िया सबसे पहले वो हार लेकर कालू कौवे के घर जाती है।
कालू भैया, ओ कालू भैया, जल्दी बाहर आओ, मुझे कुछ पूछना है।
क्या बात है टुनटुनी चिड़िया?
दोस्तों, कल की वीडियो में आपने इतने कम लाइक क्यों किए? मुझे बहुत बुरा लगता है। दोस्तों, जब मैं आपके कहने पर कहानी बनाती हूँ और आप बहुत कम लाइक करते हो, और जब आप कम लाइक करते हो तो मुझे वीडियो बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। तो प्लीज दोस्तों, अब इस वीडियो पर जाकर लाइक कर दो। कालू भैया, क्या ये सोने का हार आपकी पत्नी का है? ये मुझे नदी किनारे मिला है।
नहीं नहीं टुनटुनी, मेरी पत्नी के पास इतना कीमती हार नहीं है। वैसे भी वो दो दिनों से अपने मायके गई हुई है।
ठीक है कालू भैया, मैं इस हार को लेकर सुंदरी कौवी के घर जाती हूँ, शायद उसका ये हार हो।
अब टुनटुनी चिड़िया वो हार लेकर सुंदरी कौवी के घर जाती है। सुंदरी कौवी उसे अपने घर के बाहर ही मिल जाती है।
सुंदरी, जरा देखकर बताओ तो, क्या ये सोने का हार तुम्हारा है?
सोने के हार को देखकर सुंदरी को लालच आ जाता है। वो झट से बोलती है,
हाँ हाँ टुनटुनी, ये सोने का हार मेरा ही है। ये तुम्हें कहाँ से मिला? मैं कल से ही इसे ढूंढ ढूंढ कर परेशान थी। ये हार तो मेरी माँ की आखिरी निशानी है।
सुंदरी, ये हार मुझे नदी पर मिला है। अच्छा हुआ इस पर मेरी नजर पड़ गई। इतना कीमती हार संभाल कर पहना करो।
अरे हाँ टुनटुनी, कल मैं नदी पर पानी पीने गई थी, तभी ये हार मेरे गले से गिर गया होगा। इसे मुझे दे दो।
टुनटुनी चिड़िया सुंदरी कौवी को हार दे देती है। उधर महाराज हरिया तोता के महल में चारों तरफ अफरा तफरी मची हुई थी। उन्होंने अपने सैनिक बंटी कबूतर को आदेश दिया,
बंटी, महारानी जी का सोने का हार कहीं गुम हो गया है, जाओ और जाकर उसे ढूंढो। अगर नहीं मिले तो एक एक के घर की तलाशी लो। जब तक महारानी जी का हार न मिले वापस मत लौटना।
महाराज का पक्षी सैनिक सोने के हार को jungle में ढूंढने लगता है, पर वो कहीं भी नहीं मिलता।
लगता है महारानी जी का हार किसी ने चुरा लिया है। अब मुझे इनके घरों की तलाशी लेनी होगी।
वो सैनिक पक्षियों के घरों की तलाशी लेने लगता है। सबसे पहले वो टुनटुनी चिड़िया के घोंसले में जाता है।
अरे अरे सैनिक जी, आप ये क्या कर रहे हो? आप मेरे घर की तलाशी क्यों ले रहे हैं? मैंने क्या चुराया है?
टुनटुनी चिड़िया, महारानी जी का सोने का हार खो गया है, हम वही तलाश कर रहे हैं।
सोने का हार? कहीं ये सैनिक वही हार तो नहीं ढूंढ रहा है जो मुझे कल नदी पर मिला था। अरे सैनिक जी, कल मुझे नदी पर एक सोने का हार मिला था, पर सुंदरी कवि इस हार को अपना बता रही थी, इसलिए मैंने वो हार सुंदरी कवि को दे दिया।
अच्छा ठीक है, आप मेरे साथ सुंदरी कौई के घर चले।
राजा के सैनिक टुनटुनी चिड़िया के साथ सुंदरी कौवी के घर जाते हैं। वहीं सुंदरी कौवी अपनी माँ के घर जाने की तैयारी कर रही थी। तभी उसका पति कड़कनाथ सेठ उससे कहता है,
क्या बात है सुंदरी, अभी दो दिन पहले ही तो माँ से मिलकर आई हो, अब फिर से अपने मायके जा रही हो।
तुम चुप रहो जी, मैं जब भी मायके जाती हूँ तो मुझे टोकने लगते हो।
तभी बंटी कबूतर वहाँ आ जाता है और सुंदरी से कहता है,
अब तुम मायके नहीं, सीधे महाराज के कैद खाने में जाओगी। चलो जल्दी से महारानी जी का सोने का हार निकालो। तुमने झूठ बोलकर टुनटुनी चिड़िया से महारानी जी का हार लिया है।
सैनिक जी, इसमें मेरी कोई गलती नहीं, ये सोने का हार तो इस टुनटुनी चिड़िया ने मुझे दिया था।
ये तुम्हें खुद क्यों सोने का हार देगी? ये भी गरीब चिड़िया है, इसे भी पैसों की जरूरत है। अब सुंदरी चलो कैद खाने में, तुम्हारा झूठ पकड़ा गया है।
महाराज का सैनिक बंटी कबूतर सुंदरी कौवी से सोने का हार ले लेता है और सुंदरी कौवी को कैद खाने में डाल देता है। तभी महाराज हरिया तोता टुनटुनी चिड़िया से कहता है,
टुनटुनी चिड़िया, हम तुम्हें तुम्हारी ईमानदारी का तोहफा देते हैं। आज से तुम हमारे महल में काम करोगी, ठीक है टुनटुनी?
आपका बहुत बहुत शुक्रिया महाराज।
महाराज हरिया तोता टुनटुनी चिड़िया को उसकी ईमानदारी के इनाम देते हैं। इस तरह टुनटुनी चिड़िया खुशी खुशी रहने लगती है। हिमालय के जंगल में एक पेड़ पर दो छोटी सी चिड़िया बहन रहा करती थी। एक का नाम टुनटुनी चिड़िया था और दूसरी का नाम पिंकी चिड़िया था। वो दोनों देखते ही देखते बड़ी हो गई और पूरे जंगल में उड़ने लगी। एक बार जंगल में गर्मी बहुत बढ़ गई। इसी बीच सभी पशु पक्षी घबरा उठे।
हाय राम, पानी की कमी हो गई। इस गर्मी ने तो जीना मुश्किल कर दिया है। हमें पानी कहीं नजर नहीं आता। अब जिए तो जिए कैसे?
टुनटुनी बहन, अब तो इस जंगल को छोड़कर बहुत दूर जाना होगा, यहाँ तो प्यासे ही मर जाएंगे।
मैं मानती हूँ कि गर्मी ने सबका बुरा हाल किया है, फिर भी कोई ना कोई रास्ता निकाल लूंगी।
टुनटुनी, तुम पानी कहाँ से लाओगी? सबकी प्यास कैसे बुझाओगी?
तब तक आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी। टूनी, एक ना एक दिन ऊपर वाला हम पर रहम जरूर करेगा, हमारी मुश्किल को आसान बनाएगा।
वहीं दूसरी तरफ पिंकी chidiya बहुत ही गुस्से वाली और जिद्दी chidiya थी। उसे जब गुस्सा आता तो उसकी आंखों से चिंगारी निकलने लगती। उसे अपनी शक्ति पर बहुत घमंड था। एक दिन वो जंगल में उड़ी चली जा रही थी। एक पेड़ की डाली उसके सामने आ गई और पिंकी chidiya को गुस्सा आ गया।
ए पेड़, अपनी डाल को हटा, मेरा गुस्सा बहुत खराब है।
अरे बहन, गुस्सा क्यों होती हो? दूसरे भी रास्ते हैं तुम्हारे उड़ने के लिए, उस तरफ से उड़ते हुए निकल जाओ। क्यों मुझे परेशान कर रही हो?
मुझसे जुबान लड़ा रहे हो, अंजाम बहुत बुरा होगा तुम्हारा अब।
पिंकी chidiya ने एक बार गुस्से से पेड़ को देखा तो पेड़ में आग लग गई और वो झुलस गया।
<laughs> देख लिया मेरे गुस्से का अंजाम, पेड़ का काम हो गया तमाम। अब मुझसे जो टकराएगा जलकर राख बन जाएगा।
इतना कहकर पिंकी chidiya वहां से उड़कर चली गई, लेकिन धीरे धीरे पूरे जंगल में आग लग गई। सभी पक्षी इधर उधर भागने लगे। तभी टुनटुनी chidiya ने आसमान की तरफ देखा और भगवान से फरियाद लगाई,
हे भगवान, अब तू ही कुछ कर, तेरे सिवा हमारा कोई नहीं, तो ही इस आग को बुझाने का तरीका बता।
तभी टुनटुनी chidiya की आंखों से एक रोशनी निकली और अचानक बरसात होने लगी। देखते ही देखते आग बुझ गई और चारों तरफ पानी ही पानी फैल गया। गड्ढे और तालाब पानी से लबालब भर गए। टुनटुनी chidiya हैरानी से सब कुछ देख रही थी। वो समझ गई कि उसके अंदर भगवान ने पानी बरसाने की शक्ति का जादू दे दिया है। सभी पशु पक्षी खुश होकर रहने लगे। टुनटुनी chidiya के गुणगान गाने लगे। ये बात पिंकी chidiya को अच्छी नहीं लगी। उसने गुस्से से कई पेड़ों को जला दिया।
अब देखती हूँ ये टुनटुनी क्या कर लेती है। मेरी शक्ति के आगे टुनटुनी कुछ भी नहीं है। पेड़ तो जल ही गए हैं, इन पेड़ों पर रहने वाले पक्षी बेघर हो गए हैं। अब सब पशु पक्षी मेरे सामने आएंगे, नाक रगड़ेंगे और मेरी ताकत को मानेंगे। वो जान जाएंगे कि सबसे शक्तिशाली इस जंगल में पिंकी chidiya ही है। मेरी जय जयकार होनी चाहिए।
इतना कहकर पिंकी chidiya वहाँ से चली गई और टुनटुनी chidiya वहाँ आ गई। कई पशु पक्षी टुनटुनी chidiya के सामने आ गई।
टुनटुनी बहन, देखो तुम्हारी बहन ने पेड़ों को जला दिया, हमारा आशियाना खत्म हो गया, अब हम क्या करें?
इस बात का टुनटुनी चिड़िया को बड़ा दुख हुआ। उसने आसमान की तरफ देखा और भगवान को याद किया। उसकी आंखों से रोशनी निकली और सभी जले हुए पेड़ पौधे फिर से पहले की तरह हरे भरे हो गए। ये सब देखकर टुनटुनी चिड़िया का मन भी बहुत खुश हो गया और सभी पशु पक्षी भी खुशी से झूमने लगे। पक्षियों को उनका आशियाना फिर से मिल गया। कुछ देर के बाद पिंकी चिड़िया वहाँ आ गई। उसने सभी पेड़ों को हरा भरा देखा तो हैरानी में पड़ गई।
ये मैं क्या देख रही हूँ? जले हुए पेड़ फिर से हरे भरे कैसे हो गए? ये चमत्कार किसने किया?
पिंकी बहन, ये चमत्कार आपकी बहन टुनटुनी चिड़िया ने किया है। भगवान उनका भला करे। उन्होंने पेड़ों को नवजीवन देने के साथ साथ हमारा आशियाना हमें लौटा दिया। मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है।
खामोश कालू कौए, सबसे बड़ी मैं हूँ। मैं जिसे चाहूँ उसे खत्म कर सकती हूँ। क्या तुम मेरी शक्ति का फिर से नमूना देखना चाहते हो? सब लोग मेरे आगे झुक जाओ, वरना मैं सबको खत्म कर सकती हूँ।
उसी समय टुनटुनी चिड़िया वहाँ आ जाती है। उसने पिंकी चिड़िया को रोकते हुए कहा,
पिंकी, मेरी बहन, अपनी शक्ति को गलत कामों में जाया मत करो। तुम्हें क्या मिलता है सबको धमकाकर? सभी को अपने बस में नहीं किया जाता, बल्कि सबको प्यार से अपना बना लिया जाता है। क्या तुम चाहती हो सभी डर के तुम्हारे सामने झुके? ये तुम बहुत गलत सोच रही हो। अगर अपना बनाना चाहती हो तो भलाई का रास्ता इख्तियार करो। जरा सोचो, पेड़ों को जलाकर तुम पेड़ों का जीवन खत्म करती हो, jungle के पक्षियों का आशियाना छीनती हो। पशु पक्षी तुम्हारे सामने आदर के कारण नहीं बल्कि डर की वजह से झुकते हैं। उनका सच्चा आदर चाहती हो तो उनकी सेवा उन्हें प्यार से अपना बना लो।
पिंकी चिड़िया को टुनटुनी चिड़िया की बात समझ में आ जाती है और वो टुनटुनी चिड़िया से कहती है,
तुम सही कह रही हो बहन, आप सबसे बड़ी और सच्ची बाजीगर हो। मैंने घमंड में आकर हमेशा जंगल के पक्षियों को डराया, अब ऐसा नहीं होगा। मैं भी आपकी तरह सबकी सहायता करूंगी और प्यार दूंगी।
इस तरह जंगल के सभी पक्षी खुशी खुशी एक साथ मिलजुल कर रहने लगते हैं।